ऑलराइट, तो ये है मेरे हाथों में सैमसंग का थर्टी टू जी बी का क्लास टेन का SD Card, जो कि मैंने अमेजन से मंगाया है चार सौ रुपये में। तो अब ये मैंने क्यों मंगाया और आज के टाइम में क्या आपको SD Card लेना चाहिए या फिर आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी या फिर नहीं, तो उन्हीं सभी चीज़ों के मैं बारे में बात करने वाला हूँ। चलिए दस सेकंड के अंदर देख लेते हैं कि किस तरह की पैकिंग है। तो सामने ही आप देख सकते हो रीड एंड राइट स्पीड लिखी हुई है, किस किस चीज़ में आप यूज कर सकते हो वो सब लिखा हुआ है, और नीचे हमारा SD Card और वो सब है। खोल के देखते हैं तो सबसे पहले हमें दो चीज़ें मिलती हैं। मेन है हमारा SD Card और उसके साथ एक एडेप्टर जिसके थ्रू आप अपने लैपटॉप वगैरह में लगा सकते हैं। SD Card कुछ इस तरीके का है, एडेप्टर कुछ इस तरीके का है, और ये रहा इसका बिल जो कि चार सौ रुपये की पड़ी है। micro sd card हो या फिर कोई प्रोडक्ट हो, उसकी सबसे ज़्यादा जरूरत होती है उसकी टेस्टिंग है, किस तरीके से वो काम करता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से काम करता है। माइक्रोमैक्स एन वन फ़ोन है और इसके अंदर मैं इसको लगा देता हूँ थ्री कार्ड स्लॉट के अंदर कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको ये शो भी होने लग गया है थर्टी टू जी बी और एकदम पूरा खाली का खाली पड़ा है हमारा SD Card. तो चलिए मैं कोई एक फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। काफ़ी देर बाद मुझे एक अपना स्टडी मटेरियल मिला और इसको हम करते हैं SD Card में सेव। और SD Card में जाने के बाद यहाँ पर डी सिम नाम के फोल्डर में मैं इसको सेव करता हूँ और आप देख सकते हो कि कॉपिंग की जो स्पीड है वो पीक स्पीड गई थी one sixty one M B P S की, और अभी काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, अट्ठाईस तीस एम बी पी एस के ऊपर अराउंड हमें एवरेज स्पीड देखने के लिए मिल रही है। और जो टाइमर है वो भी मैंने साइड में लगा दिया है जिससे कि आप देख सको कि कितने टाइम के अंदर ये सेव हो जा रही है। शुरुआत में स्पीड गजब की थी, अभी थोड़ी कम हो गई है, लेकिन अभी भी छब्बीस सत्ताईस एम बी पी एस के करीब स्पीड आ रही है, आप क्लियरली देख सकते हो। तो चलिए देखते हैं कितने टाइम में ये हो रही है। तब तक आपसे अच्छा अनुरोध है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। और जब तक ये हमारी जो फाइल है वो कॉपी हो जा रही है।
और आप इसको ख़रीदना चाहते हो तो मैं अमेजन का बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और यहाँ पर हमारी फ़ाइल भी होने वाली है और ये करीब करीब थर्टी सिक्स सेकंड्स में पूरी हो चुकी है।
अब देखते हैं कि स्पीड का क्या हाल रहा। तो वीडियो का साइज़ था one point three three G B और जो मैक्सिमम स्पीड आई थी वो थी one sixty one M B P S की। टोटल टाइम लगा थर्टी सिक्स सेकेंड से। और इस जो हमारी एवरेज कॉपी करने की जो स्पीड थी वो आई हमारी करीब थर्टी एट एम बी पी एस की। और I think ये काफ़ी सही है जिस प्राइस में हमने ये memory card ख़रीदा। अब मैं आपको एक छोटी सी चीज़ और दिखाता हूँ। अभी मेरे पास जो फ़ोन है वो माइक्रोमैक्स का एन वन है और इसके अंदर E M M C five point one लग रहा है और इसकी स्पीड्स भी मैं आपको चेक कराता हूँ एक एप्लीकेशन के थ्रू, जिससे कि आपको आइडिया लग सके कि ये फ़ोन के कंपेरिजन में कितना फास्ट या कितना स्लो है। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो SD Card है जिसमें हमारी जो राइट स्पीड आई है वो करीब twenty three M B P S आई है। वही हमारी E M M C five point one मतलब फ़ोन में one twenty M B P S आई है, जो कि छः गुनी ज़्यादा है। रीड स्पीड की बात करें तो SD Card में करीब एट्टी एम बी पी एस है, वहीं साढ़े तीन गुनी ज़्यादा इससे फ़ोन में है two seventy eight M B P S. और बाकी स्पीड्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो मतलब E M M C five point one आज भी आप देख सकते हो एस, SD Card से काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है और तभी ज़्यादातर लोग आजकल SD Card नहीं लेते हैं और SD Card में गेम वगैरह रखने का कोई भी बेनिफिट नहीं है।